Hello everyone, I am Sandeep Yadav and I welcome you all on my channel. Vocab के इस एक और सेशन में मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। कल जितनी वोकैब हुई थी आज उससे आगे बढ़ते हैं। उम्मीद बस आपसे यही करूंगा कि आप बार बार इसको पढ़ते रहें, नोट ज़रूर कर लें कॉपी में और वीडियो को एंड तक देख के जाएं, क्योंकि हर एक एक वर्ड बड़ा इंपॉर्टेंट है। क्लियर है? चलिए आज का जो हमारा मीनिंग है ना वो ये ये जो रेसिंड यहाँ पे लिखा हुआ मेटिकुलस तक हमने पढ़ लिया था, ठीक है। चलिए तो हम आते हैं आज के मीनिंग पर। रेसिंड, रेसिंड का मतलब होता है पोस्टपोन, स्थगित कर देना। पोस्टपोन ये एक वर्ब होती है, ठीक है ना, ये एक वर्ब होती है जिसका मतलब होता है स्थगित कर देना। यदि ऑप्शंस की बात करें तो इसमें आपका ऑप्शन होगा ये सेकंड, रिवॉक, ठीक है ना। कहीं पे टू कैंसिल भी लिखा हुआ मिल सकता है, टू कैंसिल, ठीक है, रिवॉक, ये आपका मीनिंग होगा इसका। नेक्स्ट वर्ड है आपका एंटीपैथी। ये एक नाउन होता है, ठीक है, जो कि सिंपैथी का अपोजिट होता है, ठीक है ना, सिंपैथी का अपोजिट होगा एंटीपैथी। तो यहाँ पे जो आपका मीनिंग होगा वो होगा डिसलाइक। इलिसिट, इलिसिट एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है गैर कानूनी, ठीक है ना, यानी कि सीधा सा मतलब ये है कि जो इलीगल है वो क्या कहलाएगा हमारा, इलिसिट कहलाएगा, ठीक है, जो अनलॉफुल है, जो लॉ नहीं है जिसमें। फ्लेयर, फ्लेयर का मतलब होता है टैलेंट, यानी कि फ्लेयर का मतलब होता है क्या, स्किल, ये एक नाउन होता है स्किल, ठीक है ना, टैलेंट को हम फ्लेयर बोलते हैं, ठीक है, बिल्कुल। एक डब्ल्यू डब्ल्यू ई में एक प्लेयर का नाम है रिक फ्लेयर, वो फ्लेयर वर्ड यहाँ से ही आगे बना, ठीक है। जैसे हम नाम रखते हैं ना हिंदी में किसी ना किसी के, है ना, कि we name our children after God, भगवान के नाम पर हम बहुत सारे नाम रख देते हैं, ठीक है ना, राम कपूर, रामपाल, राम से बने, तो अंग्रेज लोग हैं वो भी ऐसे रखते हैं, वो इंग्लिश में रख देते हैं, ठीक है ना। फ्लेयर वहाँ से वर्ड उठा लिया, फ्लेयर का मतलब टैलेंट होता है, ठीक है। कंजर्वेशन, कंजर्वेशन एक नाउन है, ठीक है, कंजर्वेशन एक नाउन है जिसका मतलब होता है संरक्षण, प्रोटेक्शन जिसका मतलब होता है, ठीक है ना, यानी कि इसका ये ऑप्शन होगा आपका फर्स्ट प्रिजर्वेशन, प्रिजर्वेशन संरक्षण, संरक्षण, ठीक है ना, प्रोटेक्शन कहने का मतलब सिक्योरिटी। अबिस्मल, अबिस्मल एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब मैं आपको बताऊं तो डीप होता है। वैसे डीप वर्ड इसके लिए बहुत छोटा पड़ जाएगा क्योंकि और कोई वर्ड नहीं है तो हमें ये वर्ड लिखने ही पड़ेंगे। एक वर्ड लिखा हुआ है इसमें फोर्थ, बॉटमलेस, ये वर्ड बहुत ज़्यादा जाके आपको हेल्प करेगा। समुद्र की जो गहराई होती है, जिनकी गहराई का पता नहीं होता, उनके लिए अबिस्मल वर्ड का यूज़ किया जाता है। अथाह गहरा, अथाह जिसकी गहराई का कुछ पता ही नहीं है, कितने किलोमीटर तक गहरा हो सकता है। जैसे मैरियाना गर्त वगैरह हैं, ग्यारह ग्यारह किलोमीटर लंबी हैं वो, ग्यारह हज़ार मीटर तक कि उनकी गहराई है, तो उनके लिए अबिस्मल वर्ड यूज़ किया जाता है, क्योंकि डीप तो नॉर्मली यूज़ किया जाता है ना, डीप तो आप दस मीटर बारह मीटर पे जाके डीप अपना हो जाता है। तो ध्यान रखिएगा अबिस्मल का मतलब गहरा ही होता है, लेकिन बॉटमलेस इसके लिए बहुत बेस्ट वर्ड है, ठीक है ना, यानी कि जिसमें बॉटम का ही नहीं पता, अबिस्मल अथाह गहरा एडजेक्टिव होता है। वन ट्वेंटी फाइव सैलिएंट, सैलिएंट का मतलब ये एक एडजेक्टिव है, एडजेक्टिव है, इसका मतलब बताऊं तो चीफ होता है, यानी कि मेजर भी मिल जाएगा, लिखा हो मुख्य, मुख्य जो वर्ड होता है, ठीक है ना। यहाँ पे एक वर्ड लिखा हुआ है प्रोमिनेंट, ये इसका मीनिंग है। प्रोमिनेंट का मतलब होता है चीफ, मुख्य। नेक्स्ट आ जाइए डी कैंप, यानी कि भाग जाना। ऐसे याद रखेंगे, मान लिया कैंप लगा रखा है, डी कैंप हो गया, इसका मतलब अपोजिट हो गया, कैंप छोड़कर भाग गए, ठीक है ना। डी कैंप होती है एक वर्ब, इसका मतलब होता है एस्केप कर जाना, बच के निकल जाना, भाग जाना, फ्ली। थर्ड यहाँ पे आपका आंसर होगा एफ एल ई। एस्केप भी यहाँ पे लिख सकते हैं वर्ड, अगर नोट करना चाहो तो एस्केप, एस्केप वर्ड भी इसी का होगा, ठीक है। रन अवे। वन ट्वेंटी सिक्स होगा फिलेंथ्रोपिस्ट। फिलेंथ्रोपिस्ट एक नाउन है यहाँ पर, ठीक है ना, जिसका मतलब क्या होता है बेनिफैक्टर, जिसका मतलब क्या होता है बेनिफैक्टर। बेनिफैक्टर का मतलब सीधा सीधा ये हुआ जो किसी की हेल्प करता हो। बेनिफैक्टर का मतलब क्या है, जो किसी की हेल्प करता हो, चैरिटी करके, वो पर्सन जो चैरिटी करके पैसे देकर किसी उसमें हेल्प करता हो किसी का, ठीक है ना, इसे बोला जाता है फिलेंथ्रोपिस्ट, बेनिफैक्टर, परोपकारी, परोपकारी व्यक्ति जो होता है। ध्यान रखना ये चैरिटी करके जो परोपकार करते हैं ये वो हैं लोग। एग्जोटिक एक वर्ड है, एग्जोटिक एडजेक्टिव है, ठीक है ना, इसका मतलब होता है विदेशी, विदेशी, फॉरेन, फॉरेन एक वर्ड होता है ना, हाँ जी, ये एलियन वर्ड जो लिखा हुआ है फर्स्ट, ये इसका आंसर होगा वन ट्वेंटी एट का फर्स्ट, एलियन, विदेशी। नेक्स्ट आ जाइए, नेक्स्ट आपका वर्ड है यहाँ पर one twenty nine, one twenty nine, ठीक है ना। ये लिखा हुआ है इनकैपेसिटेट का मतलब होता है डिस्क्वालीफाई कर देना। डिस्क्वालीफाइंग का मतलब आप मैं बता, क्रिपल, सीधा से मैं मतलब बताऊं तो क्रिपल, डिस्क्वालीफाई कर देना, ठीक है ना। सीधा सा मतलब है अंग भंग कर देना, इनकैपेसिटेट, ठीक है ना, डिस्क्वालीफाई कर देना, बाहर कर देना, ये सब चीज़ें इसमें आती हैं, इनकैपेसिटेट। तो यहाँ पे जो आपका आंसर होगा वो होगा क्या, क्रिपल, ठीक है ना, यानी किसी की शक्ति कम कर देना। ये एक वर्ब है, किसी की कैपेसिटी कम कर देना। कैपेसिटी से बना हुआ वर्ड है ना, कैपेसिटेट का मतलब क्या है कि कैपेसिटी इंप्रूव कर देना किसी की, ठीक है। इनकैपेसिटेट मतलब आप उसे कम कर रहे हो। क्लियर है बात? कॉन्ग्रीगेशन, कॉन्ग्रीगेशन एक नाउन है जिसका मतलब होता है जो रिलीजियस पीपल होते हैं ना, उनका ग्रुप जब एक जगह पे बैठा हुआ हो, रिलीजियस पीपल, कोई भी मीटिंग उनकी जब हो रही हो, धार्मिक सभा, उसके लिए, तो यहाँ पे एक मीनिंग है आपका क्या, मीटिंग, ये इसका आपका आंसर होगा मीटिंग। असेंबली भी लिखा हुआ मिल सकता है क्योंकि एग्जाम में असेंबली भी आ गया इसके लिए वर्ड असेंबली। लेकिन ध्यान रखिए कुछ ग्रुप होते हैं ना, जैसे क्राउड होता है, कुछ पीपल खड़े हुए हैं कहीं पे किसी नज़ारे को देख रहे हैं तो वो क्राउड है, लेकिन यदि यही लोग लाठी डंडे उठा लें और ये हिंसात्मक भीड़ हो जाए तो ध्यान रखना मोब कहलाएगी। उसी तरीके से यदि पीपल इकट्ठा हुए किसी रिलीजियस मैटर को लेकर तो उसे कॉन्ग्रीगेशन कहलाया जाता है। नाउन में टॉपिक होता है कलेक्टिव नाउन, उसमें ये कॉन्ग्रीगेशन आता है पढ़ाने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए, इरेप्रोचेबल, ये एक एडजेक्टिव है, जिन वर्ड्स के बाद में ए बी एल ई लिखा हो ध्यान रखना, ये सफिक्स जो जुड़ा हो ये एडजेक्टिव को रिप्रेजेंट करता है। इसका मतलब जो पहुंच से बाहर हो, इरेप्रोचेबल का मतलब जो पहुंच से बाहर हो, यानी कि जो नॉर्मल नहीं है, extra ordinary, extra ordinary abnormal बोलते हैं जिसको, जो नॉर्मल नहीं है, ठीक है। <clears throat> 132 फेलिसिटी, फेलिसिटी का सीधा सीधा मतलब होता है हैप्पीनेस, खुशी, परम आनंद, ठीक है ना, परम आनंद को बोला जाता है फेलिसिटी। ये आप भी देख लीजिए, I T Y लिखा हुआ ये एक नाउन होता है, पार्ट्स ऑफ स्पीच यदि बात करें तो नाउन है, यहाँ पे आंसर होगा इसका थर्ड ब्लिस। नेव पे आ जाइए, नेव हमने पढ़ लिया है कई बार। नेव का मतलब सीधा सीधा होता है दुष्ट, विक्ड, है ना, डिसऑनेस्ट, ये सारे वर्ड हैं। स्काउंड्रल, स्काउंड्रल, रास्कल भी वर्ड इसी के लिए आता है, रास्कल होता है ना एक वर्ड, रास्कल, ये इसी के लिए आता है, स्काउंड्रल, ठीक है ना, एडजेक्टिव। फ्रंटियर एक नाउन है, फ्रंटियर का मतलब होता है बाउंड्री, सीमा। फ्रंटियर एक ज्योमेट्री बॉक्स आया करता था फ्रंटियर का, ठीक है ना, हाँ, फ्रंटियर का ज्योमेट्री बॉक्स आया करता था जिससे खेला करते थे कि एफ नाम का फौजी था, राजस्थान से आया था, वो नाम की गोली लगी, नर्स को बुलाया था, ये सब, ठीक है। तो फ्रंटियर का मतलब होता है सीमा, कोई बाउंड्री जो होती है ना उसे फ्रंटियर बोला जाता है। नेक्स्ट राउट, राउट का मतलब होता है हार, डिफीट। दोनों तरीके से काम करता है यहाँ ये राउट वर्ब का भी कि हार, हरा देना और डिफीट हार, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पे क्योंकि नाउन है, क्योंकि ऑप्शन भी कुछ ऐसे मिलते जुलते हैं, ठीक है, कि लॉस, डेथ और क्रैश, तो याद रखिएगा यहाँ पे ये नाउन है और यहाँ पे इसका मतलब हो जाएगा डिफीट, डिफीट, हार। चलिए फोरगो, फोरगो एक वर्ब है, इसका मतलब होता है त्याग देना, त्याग देना। जो अबंडन आप वर्ड पढ़ते हैं, फोरसेक आप वर्ड पढ़ते हैं, लीव, ये सारे वर्ड। तो यहाँ पे आ जाएगा आपका आंसर रिनाउंस। फॉरगो का मतलब क्या होगा यहाँ पे? रिनाउंस होगा, त्याग देना। रेसिपिएंट्स बड़ा आसान वर्ड है। रेसिपिएंट्स का मतलब होते हैं कौन? कंसाइनी लिख लें, सीधा सा मतलब रिसीवर्स, जो रिसीव करने वाले हैं, प्राप्त करता, रेसिपिएंट नाउन। ठीक है, आपकी ईमेल वगैरह पे भी आता होगा। आप जब फ़ोन पे मैसेज करते हो ना आजकल अपने मोबाइल से, तो वहाँ पर जिसको मैसेज भेजते हो वहाँ पे रेसिपिएंट लिखा आता है। अब टू शायद आना बंद हो गया है, रेसिपिएंट, ठीक है ना। हाँ, तो रेसिपिएंट ही रिसीवर होते हैं। प्रोडिगल, प्रोडिगल एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है खर्चीला, जो बहुत पैसा खर्च करे, यानी कि वेस्टफुल। एक वर्ड होता है ना लविश, ये इसी का वर्ड है, ठीक है ना। स्पेंड थ्रिफ्ट, एक्स्ट्रावेजेंट, ये सब इसी के वर्ड हैं। इम्पोस्ट, इम्पोस्ट बन के आया है इम्पोज से, इम्पोस्ट बन के आया इम्पोज से। इम्पोज का मतलब होता है थोप देना किसी पर कोई बात, जबरदस्ती थोप देना। इम्पोस्ट जो होता है ये एक नाउन है, ठीक है ना। इसका मतलब होता है टैक्स, ड्यूटीज, पेनल्टी, चुंगी। पेनल्टी तो नहीं कह सकते, जो चुंगी होता है ना, हाँ, कर वगैरह जो होते हैं। कोर्स, कोर्स का मतलब होता है खुरदरा, not even surface, not even surface. Even surface का मतलब समझ गए ना, जो सरफेस फेयर सरफेस ना हो, प्लेन ना हो, ठीक है ना, रफ। कोर्स का मतलब होता है ये, ठीक है। सो स्टूडेंट्स, आज के लिए वो क्या भी इतने ही रहने देते हैं। ये बीस वर्ड हैं आपके, आप इन्हें ही आज नोट करिएगा, ठीक है ना, और इन्हें बेहतर तरीके से एक अच्छे अपनी एक कॉपी में बना के लिख लीजिएगा, ये आपके बहुत काम आएंगे, ठीक है। तो आज के लिए यहीं पे छोड़ते हैं, नेक्स्ट क्लास में यानी कल मिलते हैं आपके साथ इस वोकैब के नए सेशन पर, ठीक है ना। वीडियो को देखते रहिए, आगे पहुंचाते रहिए, ठीक है। कल तक के लिए आप सभी को राम राम, नमस्ते, बाय, गुड नाइट और जय हिंद।